Hello everyone, आज की इस वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं टाइबस ऑफ बेक्टीरिया on the basis of फ्लैजला फ्लैजला क्या है? फ्लैजला का सिंग्टलर टम होता है फ्लैजला ये लोकोमोटरी स्ट्रक्चर होते हैं जो कि किसी भी बैक्टिरिया को स्विमिंग कराने के लिए responsible होते हैं तो फ्लेजलम के basis पर ये पांच तरीके के बैक्टिरियम है A.Tricus, Monotricus, Lofotricus, Amphitricus और Peritricus सबसे पहले हम लोग समझते हैं A.Tricus A.Tricus की अगर हम बात करते हैं तो ये A.Tricus बैक्टिरिया नाम ही है A.Tricus मतलब इसमें फ्लेजलम जो है वो होता ही नहीं है नंबर टू, Monotricus, नंबर टू है Monotricus Monotricus नाम में है Mono, Mono मतलब 1 तो एक ही फ्लेजलम होगा और Jamie oui, जब एक फ्लेजलम है तो किसी एक end पर होगा नंबर थ्रड नंबर थ्रड है Lofotricus जैसे कि आप Lofotricus में देख सकते है, Lofotricus में भी एक end पर होता है लेकिन एक नहीं होता मदलब फलैजलम नहीं होता बहुत सारे होता है ठीके बहुत सारे फलैजला होते है ओके next है emphitracus emphitracus की अगर हम बात करते हैं to emphitracus में आप देख सकते हैं कि दो तरीके के बैक्टिरियम आ सकते है emphitracus में मतलब दो तरीके के क्या नाम है Amphi, Amphi मतलब होता है Dual तो दौनों पोल्स पर दौनों पोल्स पर Flegela या Flegelum होंगे मतलब बहुत सारे Flegela भी हो सकते हैं और सिंगल एक Flegelum भी हो सकता है दुबारा सुनिए मैंने कहा Lofotricus में सिर्फ एक End पर बहुत सारे Tuff of Flegela होते हैं लेकिन Amphi Trichus में दौनों पोल्स पर होते हैं एक भी हो सकता है मतलब एक-एक दौनों पोल्स पर भी हो सकते हैं या बहुत सारे दौनों पोल्स पर हो सकते हैं इसकी बाद next आता है Peritricus Peritricus की अगर हम बात करें तो peritricus में चारो तरफ होते हैं बहुत सारी flagellum होंगे जो कि चारो तरफ होंगे सिर्फ poles की बात नहीं होगी तो यह कुछ टाइप है bacteria के on the basis of flagellum अगर आपको यह वीडियो helpful लगती है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब जरी काती है